दर्शको आज हम राश्टी आय के लेखांकन के अंतरगर्थ राश्टी आय को मापने की विधियों को समझेंगे जैसा कि हम जानते हैं कि राश्टी आय को मापने की तीन विधियां होती हैं पहली उत्पाद अत्फा मुल्य वर्धित विधी, दूसरी आय विधी वा तीसरी वै विधी ये तीनों विधियां अर्थवयस्था की तीन इस्तर पर आर्थी क्रियाओं से संबंदित है सर पर्थम अर्थवयस्था में वस्तूओं व सेवाओं का उत्पादन होता है जितनी भी वस्तुओं वा सेवाओं का उत्पादन हुआ उनके मुल्य को ग्याद करने के लिए हम समस्त अंतिम वस्तुओं वा सेवाओं के मुल्य को जोडते हैं इस इस्तर पर उत्पाद की गणना उत्पाद विरीजे की जाती है उत्पादन होने के पश्चाथ उत्पादन के कारकों श्रम, भूमी, पूंजी वा उध्यमवर्ती को उनके उत्पादन में योगदान के पारिश्रमिक के रूप में आय वित्रित की जाती है इस इस्तर पर राश्च्टी आय का अनुमान लगाने के लिए हम आय विधी का प्योग करते हैं और जब परिवारो द्वारा प्राप्त आय का निस्तारन किया जाता है, अर्थार्थ प्राप्त आय को परिवारो द्वारा वै किया जाता है तो इस स्तर पर आंकलन करने के लिए वैविधी प्रियोग में लाई जाती है यहां ये अवश्य सनद रहे कि अर्थवयस्था में होने वाली आर्थी करियाओं के तीनों स्तर आय का स्रजन, आय का वितरन और आय का निस्तारन में प्रियोक्त होने वाली तीनों विधियों से एक समान मुल्य प्राप्त होता है जो ये दर्शाता है कि तीनों इस्तर पर एक समान अर्थिक गतिवियें होती है जितने मुल्य की अंतीम वस्तुएं वा सेवाएं उत्पादित हुई हैं उतने ही मुल्य की आये उत्पादन के कारकों में वित्रित की जाएगी और उतने ही मुल्य की आये का वो निस्तारण करते हैं आईए अब हम राष्टी आये के आकलन की प्रथम विधी जिसे हम उत्पादन या मुल्य वर्धित विधी कहते हैं को समझने का प्रयास करते हैं इस विधी में हम अर्थफ़ाइवस्था में एक लेखा वर्ष में उत्पादित सभी अंतिम वस्तूओं के मुल्यों को जोड़ते हैं ये हम कैसे कर पाते हैं? क्या हम सभी उत्पादकों के द्वारा उत्पादित वस्तूओं वा सेवाओं के मुल्य को जोड़ते हैं। इसे समझने के लिए हम एक उधारन लेते हैं। माना अर्थ वस्ता में दो तरह की उत्पादन गतिविदियां हो रही हैं। एक गेहूं के उत्पादन की और एक बेकर की जो ब्रेट का उत्पादन करता है। अब यह मानते हैं कि किसान ने 100 रुपे के गेहूं का उत्पादन किया और उसमें से अपने उप्योग के लिए बचा कर 50 रुपे का गेहूं बेकर को बेज दिये। किसान को गेहूं के उत्पादन के लिए अपने शरम के अत्रित किसी परकार की अन्य आगत की ज़रूत नहीं पड़ी अब दूसरे स्थर पर बेकर ने इस खरीदे गई गेहूं की साहता से 200 रुपे के ब्रैड का उत्पादन किया अब प्रशन ये उठता है कि अर्थवास्ता में कुल कितना उत्पादन हुआ 100 रुपे का गेहूं और 200 रुपे का ब्रैड कुल 300 रुपे का थोड़ा ध्यान से देखने पर समझ आता है कि कुल उत्पादन 300 का नहीं हुआ है किसान ने तो 100 रुपे के गेहूं का उत्पादन किया क्योंकि उसने किसी अन्यागत ये कच्चे मल का प्रयोग नहीं किया परन्तु इस 200 रुपे के उत्पादन में बेकर का संपून योगदान नहीं है क्योंकि उसने 50 रुपे का गेहूं किसान से खरीदा था बेकर के उत्पादन में योगदान को गयात करने के लिए उसके उत्पादन मुले में से खरीदे गए गेहूं का मुले गटा दिया जाना चाहिए अगर हम ऐसा करते हैं तो इसे दोरी गड़ना की गलती कहा जाएगा क्योंकि 50 रुपे के गेहूं के मुले को दो बार जोड दिया गया है पहले तो किसान दोरा उत्पादित गेहूं के मुले में और दूसरे बेकर दोरा उत्पादित ब्रेट के मुले में अतहा वास्तम में बेकर द्वारा जो युगदान दिया गया है वो 200 रुपए का नहीं वरन 50 रुपए घटा कर 1500 रुपए का है इसे ही बेकर के द्वारा की गई मुल्य वर्दी कहा जाता है और जो गहूं उसने खड़ीदा था वो उसकी मद्धे वर्ति भोग कहलाएगा अतहा एक फरम की मुल्य वर्दी उसके उत्पादन मुल्य में से उसके दोवारा मद्धे वर्ति भोग को गटा कर प्राप्त होती है अर्थफेस्था में आयका अगलन करते समय दोहरी गढ़ना की समस्या हर वस्तू के उत्पादन में आती है जैसे किसान ने कपास का जिसने कपड़ा बनाया और उसे गार्मेंट फैक्टर को बेज दिया जिसने कपड़े से शट बनाई अब इस प्रक्रिया में कपास धागा वा कपड़े के मुल्य की गढ़ना एक से अधिक बार की गई इस दोहरी गढ़ना की समस्या से बचने के लिए दो उपाई के जा सक जैसे कि केवल शट के उतपादन मुल्य को राष्टी आए में शामील किया जाए वा अन्य मध्यवर्ती वस्तुएं जैसे कपास धागा वा कपड़े के मुल्य को राष्टी आए निकालते समय छोड़ दिया जाए और दूसरों पाई है कि उतपादन के सभी स्थर पर मुल् की मुल्यवर्दी ग्यात की जाती है कि पूरी अर्थफ्यस्था में सभी उतपाद को द्वारा हुए उतपादन की गणना अर्थार्थ राष्टे आए की गणना करने के लिए चरणबद्ध तरीके से कारे किया जाता है पहले चरण में उत्पादन के सभी शित्रों की सभी उत्पादन इकाईयों के उत्पादन मुल्यों को जोड़ा जाता है उत्पादन मुल्य में उत्पादकों की कुल विक्री के साथ ही जो भी बिना विका उत्पादन रह गया है जिसे माल सूची निवेश कहते हैं उसे भी सम्मिलित करते हैं यहां ये भी ध्यान रहे कि फर्म के पास वर्ष के आरम में भी कुछ बिना विका उत्पादन हो सकता है अतहे हैं माल सूची में निवल निवेश ग्याद करना जरूरी है इसके लिए वर्ष के अंत में बचे स्टॉक में से वर्ष के आरंभिक स्टॉक के मुल्य को घटा दिया जाता है अंतह तहां उत्पादन मुल्य बराबर कुल विक्री जमा स्टॉक में परिवर्तन वा स्टॉक में परिवर्तन बराबर अंतिम स्टॉक घटा आरंभिक स्टॉक दूसरे चरण में सकल मुल्ले वर्दी और बजार कीमत पर सकल घरेल उतपाद का आकलन किया जाता है हमने जो किसान और बेकर का उधरन लिया था उन दोनों के दोरा की गई मुल्ले वर्दी व्याद करने के लिए उनके उतपादन मुल्ले में से मद्धे वर्दी वस्तूओं के मुल्ले को घटा दिया जाएगा अर्थार्थ बाजार कीमतों पर सकल मुल्य विर्दी बराबर उत्पादन मुल्य माइनस मध्यवर्ति भोग इस तरह हम अर्थफेवस्था में सभी उत्पादनी काईयों के सकल मुल्य विर्दी निकाल कर जोड़ दें तो हमें बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद अर्थार्थ GDP-MP ग्यात हो जाता है तीसरे चरण में हम GDP-MP की सहयता से घरेलू आये का आगलन करते हैं अभी तक हमने समस्त अर्थवस्था की कुल मुल्लेवर्दी ग्यात कर ली है तो अब हमें इसमें कुछ समायोजन करने होंगे पहला समायोजन तो मुल्ले हरास का करना होगा क्योंकि सकल में पुरानी मशीनों की तूट-फूट के बदले जो नई मशीनों को हस्तांतित किया गया है का मुल्ले भी शामिल हता है जिसे मुल्ले हरास कहा आता है अतहा निवल मुल्ले वर्दी निकालने के लिए सकल मुल्ले वर्दी में से मुल्ले हरास को घटा दिया जाता है और दूसरा समायोजन निवल अप्रतेक्ष कर का किया जाता है क्योंकि वस्तूओं वा सेवाओं का विक्रे बाजार में किया जाता है और इसलिए मुल्य वर्दी बाजार की किम्तों पर ग्यात हुई है जिसमें सरकार के दुवारा लगाए गए अपर्तेक्षकर भी शामिल होते हैं और सरकार दुवारा कुछ वस्तुओं के उत्पादन को दिये जाने वाले आर्थिक उपतान भी सम्मिलित होते हैं अतहा साधन लागत पर मुल्य वर्दी ग्यात करने के लिए निवल अपर्तेक्षकरों के मुल्यों को भी घटा दिया जाता है अतहा निवल अपर्तेक्षकर बराबर अपर्तेक्षकर माइनस आर्थिक उपतान इन दोनों समायोजन के पश्चार्थ जो आए प्राप्त होती है उसे साधन लागत पर शुद घरिलू उत्पाद अर्थार्थ NDPFC कहा जाता है और साथ ही इसे घरिलू आए भी बोला जाता है साधन लागत पर शुद घरिलू उत्पाद बराबर NDPFC बराबर घरिलू आए बराबर बाजार कीमतों पर सकल घरिलू उत्पाद GDPMP माइनस निवल अपर्तेक्षकर माइनस मुल्लेहरास चोथे चरण में राष्ट्री आए का अगलन होता है अभी तक हमने जो आए निकाली थी वो घरिलू आए थी परन्तु हम जानते हैं कि हमारे कुछ सामाने निवासी दूसरे देशों में भी काम के लिए प्रवास करते हैं जैसे साओधी अरम में गए भारती निवासी यह जो आए प्रवत करते हैं उसे हमारी राष्ट्री आए में से शामील किया जाना चाहिए क्योंकि ये हमारे निवासियों ने अर्जित की है इसी परकार जो विदेशी गयर निवासी वक्ती ये संस्थान भारत में आकर आय अर्जित करते हैं उधारन के लिए कोरियाई कार कमपनी हुन्डई ये भारत में अपने वेवपार से जो आय अर्जित करती है वो उनके देश के समाने निवसी की आये है अतहा हमारी राष्ट्री आये में शामिल नहीं होनी चाहिए इस समायोजन के लिए हम घरेलू आये में से शेश विश्व से प्राप्त निवल कारक आये को जोडते हैं अतहा हम निवल राष्ट्री उत्पाद या राष्ट्री आये बराबर घरेलू उत्पाद प्लस शेश विश्व में निवत उत्पादन के घरेलू कारकों दोवारा अरजित कारक आये माइनास गरेलू और्थफास्था में नियोजित शेश विश्व के उत्पादन के कारकों दोवरा अर्जित आए इस चरणबत तरीके से हम मुले वृद्धी विद्वारा राष्टी आये का अंकलन करते हैं इस विधी द्वारा राश्टी आये निकालते समय हमें कुछ सावध्यनें भी वरतनी चाहिए जिससे की राश्टी आये का सही मुल्ले ही आये सबसे पहले तो हमें ये ध्यान देना चाहिए कि दोहरी गणना से बचा जाए इसके लिए केवल अंतिम वस्तूओं और सेवाओं के मुल्ले को जोड़ें या मुल्ले वर्दी को तूसरे विक्री में केवल नई वस्तूओं के क्रे विक्रे को ही शामिल करते हैं पुरानी वस्तूओं के विक्रे को नहीं क्योंकि ऐसी वस्तूओं का मुल्य उस वर्ष जोड़ जा चुका है जब इनका निर्मान वा विक्रे हुआ था इनका इस वर्ष के उत्पादन में कोई योगदान नहीं है तीसरे यदि उत्पादक वस्तूओं का उत्पादन कर उसमें से कुछ वस्तूओं का प्रियोग स्वयम कर लेता है और बाजार में विक्रे नहीं करता है तो भी इन स्वयम उभोक के लिए रखी गई वस्तूओं का मुल्य सकल उत्पादन में शामिल किया जाएगा अब हम राश्ट्री आय को मापने की आय विधी को समझते हैं इस विधी के अंतरगत सबसे पहले चरण में सरव पर्थम हम अर्थवस्था के सभी शेत्रों में सभी उत्पादक फर्मों दुवारा वित्रित की गई कारक आय का अनुमन लगाते हैं इसके लिए समस्त प्रकार की कारक आय के आखड़ी लिये जाते हैं दूसरे चरण में इन सभी कारक आय को जोड़ा जाता है और घरेलू आय ग्यात की जाती है कारक आय उत्पादन के सभी साधन मानवश्रम, भूमी, पूंजी और उध्यम्रति से मिलने वाली आय होती है करमचारियों का पारिश्रमिक करमचारियों का पारिश्रमिक मानवश्रब कारक का उत्पादन में योगदान का पारिटोशिक है इसके दो घटक है पहला वेतन वा मजदूरी चाहे वो नकदराशी के रूप में दी गई हो या अन्य किसी रूप में जैसे निशुल्क रहने के लिए मकान, भोजन आने जाने के लिए यतायात का साधन इत्यादी दूसरा घटक है नियोक्ता दुआरास समाजिक शुरक्षा योजना में किया जाने वाला अन्शदान नियोक्ता या फर्म का स्वामी अपने करमचारियों के भविश्यों को ध्यान में रखते हुए किसी पेंशन स्कीम या प्रविडेंट फंड में योगदान करता है या स्वास्थे से संबंदित कोई भीमा आदी पर खर्च करता है जिससे उसके करमचारी समाजिक रूप से सुरक्षित रह सके तो यह अन्शदान भी करमचारियों के परश्मिक का ही हिस्ता है अतहा करमचारियों का पारश्मिक बराबर वेतनवा मजदूरी, नगद और निशल सुईधाएं, जमा, समाजिक सुरक्षा योजना में अन्शदान इसमें उत्पादन के बाकी बचे तीनों कारक भूमी, पूंजी वा उध्यमवर्ती को उत्पादन में योगदान के प्रसकार के रूप में मिलने वाली आये सम्मलित होती है अर्थार्थ, परिचालन दिशेश, बराबर लगान वा रॉयल्टी, जमा ब्याज, जमा लाब होता है लाब को भी तीन भागों में वेक्त किया जाता है और प्रिचा की दृष्टी से भी पता होना चाहिए कि लाब का एक हिस्सा सरकार को निगम लाब कर के रूप में दिया जाता है लाब का दूसरा हिस्सा निगम या फर्म अपने पास निगमित बच्टों के रूप में रख लेते हैं ताकि भविष्चे में फर्म की आर्थिक अवश्रत्तों को पूरा किया जा सके और लाब का बाकी बचा तीस्सा निगम के मालिकों अर्थात शेर धर्खों में लाबहांश के रूप में वित्रित कर दिया जाता है अतहे लाब बराबर निगम लाब कर जमा निगमित बच्चते या अवित्रित लाब जमा लाभांश तीसरा अव्यव है स्वे नियुजोकों की मिश्रित आए करमचारियों के परश्मिक और परिचलन दिशेश में उत्पादन के चारों कारकों की आए सम्मलित हो गई है क्योंकि जो लोग स्वे नियोजित होते हैं जैसे डॉक्टर, वकील, चार्टर अकॉंटेंट, इत्यादी इनकी आए चारों तरह की कारक आए वेतन, लगान, व्याज और लाब का मिश्रण होती है और इन्हें प्रथक करना संभव नहीं होता अतहाए राश्टी आए के आकलन में इसे एक अलग मद मिश्रित आए के रूप में दर्शाय जाता है अन्ततह इन तीनों अव्यों को जोड़ कर घरेलू आए ग्यात हो जाती है वह इसका सूत्र कुछ इस परकार बन जाता है साधन लागत पर शुद घरेलू उत्पाद, NDPFC, अथार्थ घरेलू आए बराबर करमचारियों का परश्मिर्ख, जमा परिचालन दिशेश, जमा स्वयन इजोचों की मिश्रित आए आए विधी से राष्टी आए की गण्णा करते समय भी कुछ सावधानिय बरतनी आवशक है सरप्रथम केवल अरजित साधन आए को ही सम्मिलित किया जाता है, हस्तांतरन आए को नहीं क्योंकि वस्तूओं वा सेवाओं के प्रभा में हस्तांतरन आए का कोई योगदान नहीं होता दूसरे, पुरानी वस्तूओं को बेशने से मिलने वाली आए सम्मिलित नहीं होगी तीसरे, पूंजीगत लाब जैसे संपत्ति को बेचने पर होने वाला लाब आधी को शामिल नहीं किया जाता एक वेकलपिक तरीब का राश्टियाय को ग्याद करने का है उत्पादन के मांग पक्ष को देखना अर्थार्थ उत्पादन को खरीदने पर होने वाले वे की गणना करना इसे वेविधी कहते हैं जो हमने किसान और बेकर का उधारन मुले वर्दी विधी में लिया था उसे यदि वेविधी की दृष्टि से देखें तो अंतिम वस्तू ब्रेड को खरीदने पर 200 रुपे का वेव होगा और किसान ने 50 रुपे का उत्पादन स्वेम उभोग के लिए रखा जो कि उसका अंतिम उभोग है इस तरह 250 रुपे का अंतिम वस्तू का उत्पादन हुआ इस तरह हम समझ सकते हैं कि दोनों विदियों में उत्तर समान ही है इस प्रकार अर्थव्यवस्था के चारों शित्रों परिवार, फर्म, सरकार और शेश विश्व द्वारा अंतिम वस्तुओं वा सेवाँ पर किया जाने वाला वे को जोड़ने पर बाजर कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, एमपी का अंकलन हो जाता है इस तरह चार अव्यव इसमें शामिल होते हैं पहला निजी अंतिम उप्भोग वे निजी अंतिम भोग वे परिवारों द्वारा अंतिम वस्तुओं वा सेवाँ के क्रेय पर होने वाला वे होता है जैसे भोजन, मकान, कार, इत्यादी पर किया जाने वाला वे दूसरा अव्यव है सारवजनिक अंतिम उप्भोग वे सारवजनिक अंतिम उप्भोग वे सरकारों द्वारा जनता को जो सेवाएं दी जाती हैं उनके उपर होने वाला वे समिलित है जैसे शिक्षा, स्वास्थे वा सुरक्षा पर सरकार द्वारा के जाने वाला वे तीसरा अव्यव है सकल घरेलू पूंजी निर्मान सकल घरेलू पूंजी निर्मान में फरम वा सरकार द्वारा पूंजी कत वस्तुओं परनिवेश के रूप में जो वे किया गया है को समिलित करते हैं इसमें स्थिर संपत्ति, परनिवेश तथा मालताली का निवेश दोनों ही समिलित होते हैं और चोथा व्यव है निवल निर्यात अर्थार्थ निर्यात में से आयात को घटाने पर जो मुल्ले प्राप्त हो यह शेश विश्व द्वारा हमारे घरेलू उत्पाद की मांग को दर्शाता है सूत्र के रूप में देखें तो GDPMP बराबर निजी अंतियू भोगवे जमा सारवजिनिक अंतियू भोगवे जमा सकल घरेलू पुंजी निर्मान जमा निवल निर्यात निर्यात मैनस आयात राश्ट्री आया गयात करने के लिए पहले की विधियों के समान ही समायजन करने होंगे और सूत्र इस प्रकार होगा राश्ट्री आया NNPFC बराबर GDPMP मैनस मुले हरास मैनस निवल अपरतेशकर जमा शेश विश्व से प्राप्त निवल कारक आया NFIA वे विधि से राश्ट्री आय की गणना करते समय भी कुछ सावधानिया अवश्य बढ़ती जानी चाहिए पहली मद्धेवर्ती वस्तु के क्रैपर होने वाले वे को शामिल नहीं करना दूसरे हस्तांतरन वे को शामिल नहीं करना तीसरे प्राणी वस्तों के क्रैपर होने वाले वे को नहीं जोड़ना और चोथा ये की उत्पादन का स्वेव भोग किया है तो उसके मुल्य को राश्टी आये के आंकलन में जोड़ा जाएगा राश्टी आये के मापन की तीनों विदियां सीखने के पश्चात अब हम कुछ महत्पून संकलपनाओं को भी समझते हैं जिसमें प्रथम है वर्तमान सकल घरेलूतपाद और वास्तविक घरेलूतपाद वर्तमान सकल गरिल उत्पाद का अर्थ है वर्तमान वर्ष की कीमतों के आधार पर सकल गरिल उत्पाद की गणना करना जबकि वास्तवीक सकल गरेल उत्पाद की स्थिती में सकल गरेल उत्पाद को वर्तमान वर्ष की कीमतों के स्थान पर आधार वर्ष की कीमतों अर्थार्थ इस्थिर कीमतों पर मापा जाता है इसे एक उधरन्ट से समझते हैं माना बेकर ने वर्ष 2000 में ब्रेड की 100 एकाईयों के उत्पादन किया और उन्हें 10 रुपे कीमत पर बेचा इस प्रकार वर्ष 2000 में सकल घ्रेल उत्पाद हुआ 100 गुना 10 बराबर 1000 रुपे अब माना अगले वर्ष 2001 में बेकर ने ब्रैट की 110 एकाईयों का उत्पादन किया और उसे 15 रुपे कीमत पर बेचा तो 2001 वर्ष का मोदरिक सकल गरेल उत्पाद होगा 110 गुणा 15 बराबर 1650 अब यदि हम वर्ष 2001 की वास्तविक सकल गरेल उत्पाद जाना चाते हैं तो हमें वर्ष के उत्पाद को आधार वर्ष जो की वर्ष 2000 है की कीमतों के आधार पर ग्याद करेंगे तो मुल्ले आएगा 110 गुणा 10 बराबर 1100 यह 1100 वास्तविक सकल गरेल उत्पादन है जो की कीमतों को स्थिर रखने पर प्राप्त हुआ है जबकि 1650 वर्ष में कीमतों के बढ़ने के करणा आया था इस अवधारना से हमें अर्थ वहस्ता में होने वाली वास्तविक वृद्धी का पता चलता है वर्ष 2.01 के सकल गरेल उत्पाद की इन दोनों अवधारनाओं से सकल गरेल उत्पाद अविस्वितिक GDP डिफलेटर का मुले ग्याद किया जा सकता है जिसका सूत्र होगा GDP डिफलेटर बराबर मौद्रिक GDP डिवाडिड बाई वास्तविक GDP इसे परतिशत में परदशित करने के लिए हम इसे सोसे गुणा कर देंगे राश्ट्री आएक लेखांकन के अंतिम संकल्पना के रूप में अब हम ये जानने का प्रयास करते हैं कि GDP और कल्यान किस परकार से संबंदित हैं क्या किसी देश की GDP के बढ़ने से सदैव कल्यान में वृद्धी होगी वास्तम में ये सदैव सही नहीं होता इसके तीन कारण है पहला सकल घ्रेली उत्पाद का वित्रण यदि GDP बढ़ता है परंतु उसके वित्रण में असा मनता है मतलब कि अमीर वर्ग को अधिकाई मिले और निम्न वर्ग को और भी कम तो इससे देश में लोगों के कल्यान में वृद्धी नहीं होगी अपितू असामानताएं और भी बढ़ेंगी इसके विपरीत बिना GDP बढ़े भी यदि देश में अमीर वा गरीब के बीच की असामानताएं कम हो जाएं तो वो कल्यान को बढ़ाएगा दूसरा कारण है गैर मोद्रिक विनिमे अर्थवयवस्था में वो आर्थि गतिविरियां जिनको मुद्रा के रूप में मापना संभव नहीं होता क्योंकि सही आंकड़े उपलब्द नहीं होते हैं उधारन के लिए परिवार में ग्रहनी की सेवाएं या ग्रामिन भारत में आज भी वस्थू के बदले वस्थू का विनिमें इन गतिविधियों से लोगों का कल्यान तो बढ़ता है परंतु जीडीपी में ये शामिल नहीं हो पाती और जीडीपी का मुल्यांकन वास्तविक से कम रह जाता है तीसरा करण है वहीय करण वहीय करण से तरफ पर रहे किसी फर्म या व्यक्ति के लाव याहनी से है जिससे दूसरा व्यक्ति प्रभावित होता है और जिसका भुक्तान या दंड नहीं दिया जाता है यह दो प्रकार का होता है नकारात्मक वास्कारात्मक नकारात्मक वहीय करणों में फैक्टरी की चिमनी और वहनों से निकलने वाला धुआ इत्यादी संब्लित होते हैं जिनसे दूसरों लोगों को नुकसान होता है और उन्हें इसके बतले कोई भुकतान भी नहीं किया गया यानि कि वाहन मालिकों या फैक्टरी मालिकों को कोई धन्ड भी नहीं देना होता। सकारत्मक वहिय कारणों में किसी फ्लाई ओवर के निर्मान से लोगों के समय और वाहन के फ्यूल में होने वाली बचत इसके साथ ही यह अध्याय समप्त होता है धन्यवाद अध्याय समय थे लोगों में होता है